Hello everyone, welcome back to knowledge planet India आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में So friend आज का वीडियो एक requested वीडियो है जैसे कि मैंने आपको last वीडियो में update किया था कि आपकी request होगी तो मैं आप लोगों के लिए सभी जिलापरिशत की contact detail एक वीडियो में share कर दूँगी सो आज के वीडियो में मैं वही लेके आई हूँ सभी जिला परिशत की contact detail वहां के DO officers जो हैं आपके उनके name, उनकी detail, उनके phone number, उनके office number, उनके residency number, fax number, email ID, सब कुछ आपको इस वीडियो में मिल जाएगी तो सबी student जो REIT में select हुए हैं वो अपने जिला परिशत की contact detail देख लीजिएगा, आप screen shot ले लीजिएगा और कोशिश मेरी पूरी रहेगी कि आपको अच्छे से मैं बता दू इसमें कि आप लोग अच्छे से अपनी जिला परिशत की detail देख लीजिएगा जो student जिने अपनी home city से काफी दूर जिला डिस्टी का लोट हुआ है वो लोगों के लिए काफी convenient रहेगा क्योंकि उन्हें काफी आसान होगा वो direct contact कर पाएंगे कि उनकी counseling कब उनका joining order लेना है उससे पहले कुछ एक दो बिंदू पर मैं बात कर लेती हूँ आप लोगे comment है police verification जो है वो वैसे counseling के बाद का ही valid होता है counseling date के बाद का police verification होना चाहिए police verification के process में टाइम लगता है इसलिए मैंने बोला था कि जो 25 को जिनका counseling है वो एक या दो दिन पहले ही बनाने डाल दे ताकि उनकी joining तक उनका police verification बन जाए second point medical certificates जो है seven days से पुराना valid नहीं होता है उसमें साथ दिन से ज्यादा का पुराना वो मानदी नहीं है वो acceptable नहीं होता है इसलिए आप साथ दिन से ज्यादा का न बनाए वैसे चाहाँ मैं तो आपको suggest करूंगी कि आपने joining order के दिन ही अपना medical certificate बना ले उसमें time इतना नहीं लगता है third point है आपका joining order so joining order जो है वो लेटियर आपको अपनी जिला परिशत में खुझ जाके लेना होगा वह आप लोगो को speed post नहीं करेंगी अपने home आपके जो home address है वहाँ पे आपको contact करना होगा अपनी जिला परिशत में उसके content details में आपको वीडियो में बता दूंगी तो आप से content कर लीजेगा कि joining order declare होए है या नहीं तो आप जाके वहाँ से ले लीजेगा आपको mostly एक second जो इंपोटेंट बात है वह है कि आपका एक और डियार कर लिजेगा क्योंकि वह आपके पीओ के वहाँ पर सम्मीट होगा सो एक सेट और आप प्रिपेर कर लीजेगा अभी कि अभी इसका proper information मुझे भी नहीं बता है जैसे ही मुझे कुछ update मिलता है तो मैं आपके साथ जरूर शेयर कर दूंगी और उसके बाद भी आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं अब बात करते हैं आज के वीडियो पे तो रिखिए पंचायराज डिपार्टमेंट राजस्तान लिस्ट ओफ चीफ एग्जेकेटिव ऑफिसर और एडिशनल चीफ ए कने हैं तो फर्स ड्सिक है यहां पर अजमेर तो आप देख सकते हैं अजमेर जिला परिशद जो uten जीफटिव ऑफिसर है। मिल्जटर नमंग की पीफ टो कनाम है कि officer है आपका कौन उठा है या नहीं उठा है आपको जो कॉंड़ेक्ट करना है वह office के telephone number जो ही है आपको यह जो ब्लोग है यह बहुत important ब्लोग है यहां पर आपको आपको कॉंड़ेक्ट कर सकते हैं यह उनके office के number है office का timing वैसे तो दस से पांच है या नो से पांच होगा मुझे exact नहीं पता लेकिन अभी सभी जिला परिशत में काम बहुत पास चल रहा है तो night में वैसे काम चलता है लेकिन आप office टाइम पर ही contact करें तो दस से पांच या नो से पांच के बीच आप contact कर सकते हैं यह office telephone number है जो आ इसके बाद उनके fax number है जो की इतना important नहीं है इसके बाद email id है तो आप यहाँ पर email id का भी यूज कर सकते हैं बट आप यह office के नंबर यूज करें वह जादा अच्छा रहेगा फ्रेंट देखिए यहाँ पर अजमेर डिस्टिक है उसके बाद यहाँ पर अजमेर अलवर प दोनों ही number मिलेंगे इसलिए आप चीफ वाले ही देख लें सेम नंबर है office के उसमें कोई changes नहीं है भरतपूर भिलवड़ा और बिकानेर तो हौफ की आप इसका screenshot ले लेंगे और मैं possible कोशिश करूँगी कि इसका जो link है वो discussion में आपको दे दू ताकि आप इस पूरी PDF को ही दोलपूर डुंगरपूर गंगानगर हनुमानगर और जापूर इसके screenshot ले ली जिएगा यह important है यह वाले contact details आपको ध्यान रखना है नेक्स्ट इस्क्रोल कर रही हूँ मैं नेक्स्ट जो है वह आपके जापूर एड्रीशनल चीफ पे हैं आपको इसका इतना नहीं बता जसल मेर जालूर जालावार जुनजुनू जौदपूर कोटा करोलियन कोटा तो स्क्रीन्शोट ले लें आप नेक्स्ट है नागोर पाली प्रताबगर रासमन सवाई मादपूर सीकर और सीरोई यहाँ पर उनकी contact details दी हुई है आप यहाँ देख सकते हैं इस ब्लॉक में चलें आगे सो नेक्स्ट यहाँ पर आपको सीरोही टॉक और उदेपूर यह पूरी complete detail में आपको बता दी है और यहाँ के email id जो है वो आप एक बार और से देख लें सबी अपने अपने रिस्रिक की actually आप email ID एक साथ शो नहीं कर पारें तो कि क्लियर नहीं नजर आ रहा है पूरा काफी बड़ा इसकापेस साइस है So So यह है friends सभी डिस्टीक जिला परिश्द की जो लिस्ट है उनकी contact detail है होप कि आपके लिए काफी useful रहेगी इसके लावा भी आपको कोई doubt है confusion है तो आप मुझे पूछ सकते हैं और second gear की वीडियो देख लीजीगा आप second gear की next exam के preparation करा रही हूँ कल आपके लिए video upload किया जाएगा mhm ka mhm ka part 2 लेकर आओंगी मैं next video में तक तक के लिए आप देखते रहे है channel knowledge plan दिया के सबी videos जो मैंने बिलनाए हुए है playlist में जाकर आप सारी videos देख सकते हैं so good luck and good bye